इन्ही में से एक अत्यंत प्राचीन कहानी है चित्तोड की रानी पदमावती की जो प्राचीन काल से ही अपनी बेमिसाल खुबसुर्थी के लिए जानी जाती है। चित्तोड के राजा रतन सिंग की पत्नी रानी पदमावती अपने रूप की बजह से दूर दूर तक प्रसिद्ध थी। मंत्र मुग्द करने वाली सुन्दरता ही रानी पदमावती की इस इतिहासिक कहानी का कारण बनी। आईए जानते हैं कि इतिहास में अंकित होने वाला ऐसा क्या प्रकरन था। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले कृप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यह उस वक्त की बात है जब दिल्ली के तख्तों तास पर अलाउदीन खिलजी का रास था। जब बाच्चाहा को जादुगर राघव चेतन द्वारा राणी पद्मिनी की चकित कर देने वाली खुद्सूर्थी के बारे में पता चला तो उसके मन में राणी को पाने की गहन इ अंगीत कार था। लेकिन वह एक जादुगर भी था यह बात कोई नहीं जानता था। जब एक दिन उसका यह कृत्त रंगे हाथों पकड़ा गया तो उसका मुह काला करके उसे महल छोड़ने का आदेश दिया गया। रागव चेतर यह अपमान सेहन नहीं कर सका और रतन सिंग से बदला लेने के लिए अलाउदीन खिलजी की शरण में दिल्ली पहुचा। इसके लिए उसने राणी पदमावथी को निशाना बनाया। जब उसने राणी की खुबसूरती का बखान किया तो खिलजी ने चित्तोर पर आक्रमन कर दिया। उसकी सेना कई महीनों तक चित्तोर किले के बाहर देरा डाले रही। परंतु चित्तोर पर कोई आच नहीं आई। क्यूंकि दुर्ग का निर्मान कुछ ऐसे किया गया था कि आवश्यक्ता की सारी बस्तु में किले के अंदर ही मौजूद थी। अंततहा सुल्तान की सेना का सब्र तूटा और सेना को वापस लोटना पड़ा। अलाओदीन खिलजी ने राजा रतन सिंग को पैगाम दीजा कि वह एक बाद रानी का दीदार करना चाहता है। इस बाद से रतन सिंग हैराम तो नहीं हुए पर राजा का कहना था कि यह राजपूती मर्यादा के बिरुद है। राजपूतों की इस्त्रिया पराय पुरुषों के सामने नहीं आती। पैगाम में लिखा था कि जिस रूप के दीदार के लिए खिलजी दिल्ली से चित्तोड आया, अगर उस रूप की एक जलग भी मिल जाए तो उसका सफर सफल हो जाए। पैगाम के अनुसार मैं सिर्फ रानी की एक जलग दूर से देखना चाहता था और उसने वादा किया था कि एक बार देखने के बाद मैं दिल्ली वापस लोट जाएगा। जब रानी तक ये बात पहुँची तो उन्होंने पहले तो इनकार कर दिया। लेकिन बहुत सोचने के बाद प्रजा के हित्त के लिए रानी ने तै किया कि वो अपने महल की सीरियों पर आएंगी। और सामने लगे एक कमरे के आएने में अलाउद्दीन रानी का प्रतिविंब देखेगा। इस प्रकार ना तो राजपूती मर्यादा का उलंगन होगा और सुल्तान की बात भी रख ली जाएगी। शर्ता नुसार रानी सरोबर के मद्द बने महल की सीरियों पर पहुची। और दूसरी तरफ रानी को इतनी दूर से आएने में देखकर ही सुल्तान के खोश उड़ गए। रानी की एक जलक पाने के बाद खिलजी ने राना रतन सिंग से इजाज़त ली और दिल्ली की तरफ रुख किया। अथिती देवो भवाह का पालन करते हुए राना सुल्तान को विदा करने बाहर तक आये। और बातों ही बातों में नजाने कब दुर्ग के साथों द्वार पार कर पहाडी के नीचे आ गए। मौका देखकर सुल्तान ने अपनी सेना को इशारा किया और राना को बंदी बना लिया गया। महल में संदेश भीज दिया गया कि यदि राजा जीवित चाहिए तो रानी पदमिनी को सुल्तान के सामने पेश होना पड़ेगा। रानी के लिए अत्यंत संकत का शड़ था। उसने अपने माईके के संबंधी गोरा नाम के ब्रिद्य व्यक्ति को बुलाया। गोरा तथा उसका भतीजा दोनों रानी की मदद के लिए पधारे। रानी ने सुल्तान दुआरा किये गए धोके की बात गोरा के सामने रखी। एक लंबी चर्चा के पश्चात रानी के कहें अनुसार गोरा ने खिलजी को संदेश पहुचाया कि रानी दिल्ली जाने के लिए तैयार हैं लेकिन जाने से पहले कुछ देर राना से मिलना चाहती हैं। संद्या के समय चित्तोर गड़ से सो पालकिया उतरी। खिलजी को भरुसा हो गया कि रानी पदमिनी उसकी खित्मत में पधार रही हैं। सुल्तान को बताया गया कि रानी की सखिया उसे विदा देने आई हैं। रानी की पालकी को एक बंद तंबू में उतारा गया और राजा को रानी से मिलने की इजाज़त दी गई। जब राना ने लजजित होकर रानी से माफी मांगी तो जवाब मिला कि वो रानी नहीं बलकि रानी के वस्त्रों में गोरा का भतीजा बादल है बादल ने राना की जंजीरे काट कर उसे आजात किया और बाहर खड़े घोड़े के द्वारा राना को चित्तोर्ग किले में भीज दिया गया जब तक खिलजी को इस शर्यंत्र की खबर हुई तब तक राना ने दुर्ग में प्रवेश कर लिया था उधर गोरा तथा बादल सहित पालकी में सवार सभी सैनिकों ने सुल्तान की सेना पर आक्रमर कर दिया लेकिन जहां सुल्तान की लाखो की संख्या में सेना थी वहां चित्तोर की हजारों की सेना कहा तक संगर्ष कर थी अलाउद दीन धीरे-धीरे किले की दर्वाजे पार कर अंदर प्रवेश करने लगा उधर किले में मौजूद बालत तथा युवा से लेकर व्रद्धों तक सभी अंतिम युद्ध के लिए कमर कसे हुए थे जब राशपूर इस्त्रियों को पराजे का आभास हो गया तो खिलजी की शरण में जाने से बहतर उन्हें अपने प्राण त्यागना लगा और जहां एक ओर पुरुष युद्ध की तरफ निकल पड़े इस्त्रियों ने अपने लिए चिता तयार की जोहर की तयारी के बाद इस्त्रिया मंगल गीर गाती हुई एक-एक करके चिता में कूद गई दूसरी ओर केसरिया रंग के वस्त्र पहने हुए राशपूतों के सैनिक सुल्तान की सेना के साथ युद्ध में विरगती को प्राप्थ हो रहे थे शबों के धेर पर से सुल्तान अलाउदीन खिलजी ने महल में प्रवेश किया तो वहां उसे एक विशाल चिता में ही और इस प्रकार रानी पदमिनी की बहादुरी की मिसाल को इतिहास के पन्नों पर सुर्नाक्षरों में लिखा गया दोस्तों कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए